हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ new voter ID card apply करने का सही तरीका क्या है। किस प्रकार आप घर बैठे अपने Mobile, लैपटॉप या अपने कंप्यूटर से new voter id card के लिए अप्लाई करते हैं। अगर आपकी एज 18 इयर्स हो चुका है, 18 प्लस हो चुका है, तो आप घर बैठे अपनी Mobile, लैपटॉप या अपने कंप्यूटर से voter id card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Voter id card apply करने के बाद जिस पार्टी को आप सपोर्ट करते हैं, इस पार्टी को आप वोट डाल के और बेहतर तरीके से सपोर्ट कर सकते हैं। उसी के बारे में प्रॉपर समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर आपने हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखिए, क्योंकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अपने Mobile या कंप्यूटर में एक ब्राउज़र ओपन करना है और सर्च करना है एन बी एस पी। उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फास्ट जो लिंक आएगा N B S P dot in, आप यहाँ क्लिक करिए। उसके बाद ये पेज इस प्रकार आएगा। फाइव सेकेंड के लिए वेट करना है तो ये रिडायरेक्ट हो जाएगा। ये है voter service portal. Voter card apply या करेक्शन करने के लिए एक यूज़र आईडी और पासवर्ड क्रिएट करना है। अगर आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड है तो डायरेक्ट यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। ये लॉगिन का जो ऑप्शन है यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं, या आप जिस फॉर्म को फिल करना है इस फॉर्म पर इस प्रकार टिक कर दीजिए। मैं जैसे new voter ID card apply कर रहा हूँ फ्रॉम सिक्स, इस प्रकार टिक कर दीजिए। उसके बाद यह आपको मिल जाएगा लॉगिन, लॉगिन करने का ऑप्शन। यूज़र आईडी और पासवर्ड टाइप करना, कैप्चा फिल करना और उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना। Mobile नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी टाइप करके वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करना। अगर आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड नहीं है तो साइन अप पर क्लिक करके आप एक यूज़र आईडी और पासवर्ड बना लीजिए। मैं लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रॉम सिक्स पर क्लिक करना। ये जो फ्रॉम सिक्स है आप यहाँ क्लिक करिए। इस फॉर्म को आप कंप्लीट फिल करना और साइड में देख रहे हैं आप ये एक स्टेप कंप्लीट होने के बाद एक स्टेप से दूसरे स्टेप में जाएगा। तो मैं बता देता हूँ, सबसे पहले यहाँ से आप अपनी स्टेट चूज़ करना, यहाँ से अपनी डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना और यहाँ से अपनी असेंबली चूज़ करना। आप चूज़ करते जाइए, ऑटोमेटिक आपके हिसाब से वो आपके सामने आ जाएगा। तो उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आना। नीचे आने के बाद यह अपने फर्स्ट नेम टाइप करना। नीचे ऑटोमेटिक लोकल लैंग्वेज में आ जाएगा। अगर लोकल लैंग्वेज में सही नहीं आता है तो सही कर लीजिए। उसके बाद यह अपनी लास्ट नेम टाइप करना, नीचे लोकल लैंग्वेज में आ जाएगा। सही नहीं है तो आप सही कर लीजिए। उसके बाद अपने voter id card में फ़ोटो प्रिंट करने के लिए आप एक फ़ोटो अपलोड करना। फ़ोटो की साइज़।
मैक्सिमम टू एम बी होनी चाहिए, जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, फेस फुल होनी चाहिए, बैकग्राउंड व्हाइट होनी चाहिए, ये सब यहाँ मेंशन किया है। उसके बाद चूज़ फाइल पर क्लिक करके जहाँ पर अपनी फ़ोटो है यहाँ से आप अपनी फ़ोटो सिलेक्ट करके अपलोड कर लेना। उसके बाद नीचे आप रिलेशन चूज़ करना है, जैसे फादर्स, आदर्स, हस्बैंड, वाइफ, आप अपने हिसाब से चूज़ कर लीजिए और यहाँ पर नेम लिख लीजिए और नीचे ऑटोमेटिक लोकल लैंग्वेज में आ जाएगा। सही नहीं है तो आप सही कर लीजिए। यह अपनी लास्ट नेम लिखिए, अपने रिलेटिव की लास्ट नेम यहाँ आप टाइप करिए और लोकल लैंग्वेज में सही नहीं होता सही कर लीजिए। उसके बाद एक Mobile नंबर देना है। अगर Mobile नंबर खुद की है तो सेल्फ की बॉक्स में टिक करना। अगर अपने परिवार की और किसी की दे रहे हैं तो रिलेटिव आप यह दूसरी ऑप्शंस पर चूज़ करना। यहाँ Mobile नंबर टाइप करना, सेंड ओटीपी पर क्लिक करना। Mobile नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ टाइप करके वेरीफाई पर क्लिक करना। अगर आप चाहे तो ईमेल आईडी भी दे सकते हैं। उसके बाद अगर आप आधार नंबर दे रहे हैं तो आधार कार्ड की आधार नंबर की साइड में जो बॉक्स है, सर्कल है, इस पर टिक कर देना। अगर आधार नंबर नहीं दे रहे हैं तो दूसरा ऑप्शन पर टिक कर देना। उसके बाद यहाँ से आप अपनी जेंडर चूज़ करना, मेल फीमेल अपने हिसाब से टिक कर दीजिए। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ टाइप करना, अपनी डेट ऑफ बर्थ क्या है आप यहाँ से टाइप करना। डेट ऑफ बर्थ के लिए कौन सी डॉक्यूमेंट आप दे रहे हैं तो सिलेक्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके अपने डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना और डॉक्यूमेंट टू एम बी होनी चाहिए, जे पी जी, पी एन जी और पी डी एफ फॉर्मेट में होनी चाहिए। चूज़ फाइल पर क्लिक करके अपनी डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लीजिए। उसके बाद पर्सनल एड्रेस डिटेल्स, यह अपने house number, building number, apartment number आप यहाँ टाइप करना। नीचे लोकल लैंग्वेज में आएगा, अगर सही नहीं आता है तो सही कर लीजिए। उसके बाद अपने हिसाब से पूरा एड्रेस फिल कर लीजिए, एरिया लोकेलिटी आप कर लीजिए। उसके बाद विलेज या टाउन टाइप कर लीजिए, नीचे लोकल लैंग्वेज में आ जाएगा, सही नहीं है तो सही कर लीजिए। उसके बाद पोस्ट ऑफिस, पिन कोड, तहसील या मोहल्ला अपने हिसाब से टाइप कर लीजिए, डिस्ट्रिक्ट या अपने स्टेट। उसके बाद आप एड्रेस प्रूफ के लिए एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो सिलेक्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके अपनी एड्रेस प्रूफ के लिए कौन सी डॉक्यूमेंट आप दे रहे हैं तो इसको सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद डॉक्यूमेंट की साइज टू एम बी होनी चाहिए मैक्सिमम और जे पी जी, पी एन जी और पी डी एफ फॉर्मेट में होनी चाहिए। चूज़ फाइल पर क्लिक करके अपनी डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करके अपलोड कर लीजिए। उसके बाद ये ऑप्शंस आप चाहे तो फिल कर सकते हैं या छोड़ सकते हैं। उसके बाद आप स्क्रॉल करना है, यह ये ऑप्शंस भी आप चाहे तो दे सकते हैं अपने परिवार के किसी की नेम, रिलेशन टाइप और उसकी voter id नंबर।
मतलब अगर आप यहाँ देते हैं तो जिसकी voter id नंबर दे रहे हैं तो उसकी नाम आप यहाँ टाइप करना और यहाँ से अपनी रिलेशन चूज़ करना, तो अपनी voter id card की जो काम है ये थोड़ा फास्ट होगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना, यह अपनी विलेज या टाउन की नेम टाइप करना, अपनी स्टेट चूज़ करना, यहाँ से अपनी डिस्ट्रिक्ट और यह ईयर और मंथ अपने हिसाब से चूज़ कर लेना। उसके बाद यह अपनी प्लेस टाइप करना, मतलब अपनी गांव या शहर की नेम अपनी जहाँ से फिल कर रहे हैं यहाँ की नेम दे सकते हैं। ऑटोमेटिक डेट आ जाएगा। ये जो कैप्चा है कैप्चा नीचे यहाँ फिल करना और प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करना। आपके सामने पूरा फॉर्म की प्रीव्यू आ जाएगा। जो आपने फॉर्म फिल किया है, जिस फॉर्म को आप फिल किया है पूरा आपके सामने आएगा। आप सही तरीके से एक बार चेक कर लीजिए अपनी फॉर्म में कोई गलती हुआ है या सब कुछ सही है। अगर सब कुछ सही है तो आप सबमिट कर दीजिए। अगर कुछ मिस्टेक हुआ है तो बैक पर क्लिक करके आप उसको फिर से सही करके सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद आपके सामने एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगा। इस रेफरेंस आईडी आप रख लीजिए बाद में अपनी स्टेटस ट्रैक करने के लिए। बाद में अपनी स्टेटस ट्रैक करने के लिए आपको फिर से होम पेज पर आना है। मतलब पाँच सात दिन के बाद या दस दिन के बाद आप ट्रैक कर लीजिए। ट्रैक करने के लिए आप इस पेज पर आना है, W W dot N B S P dot in type करके वोटर सर्विस पोर्टल पर आना है और यह आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस। आप यहाँ क्लिक करना है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर। उसके बाद जो रेफरेंस नंबर आपको मिला है इस रेफरेंस आईडी को नंबर को यह आप टाइप करना और यहाँ से अपनी स्टेट चूज़ करना। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करके आप अपनी voter id card की स्टेटस ट्रैक।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया है। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।